देखिए, आज सोचने वाली बात है कि हमारे बिहार वासियों को लोग भगा रहे हैं, ये गुजरात वाले। और ये गुजरात वाले शायद ये नहीं समझ रहे हैं कि भारत में अगर कानून व्यवस्था है तो सबों के लिए एक बराबर है, सबों के लिए एक जैसा है। अगर हमारे भाई ने, हमारे एक बिहारी ने गलती किया है और उसकी सजा अगर पूरे बिहार वासी को दे रहे हैं तो ये आप गलती कर रहे हैं, क्योंकि ये भारत जो है, ये भारत हम सबों का देश है, सिर्फ हमारा या सिर्फ आपका देश नहीं है। ये भारत हम सबों का देश है और जिस तरह बिहारी हमारा भाई है, उसी तरह बिहार आपका भाई है। ये चीज आपको समझना होगा कि जिस तरह बिहारी हमारा भाई है, उसी तरह बिहार आपका भाई है। और हम और आप मिलके ये भारत बना है। हम सब राज्य मिलके भारत बने हैं ना, सिर्फ आपसे भारत नहीं है। भारत में बिहार भी है, गुजरात भी है, यूपी भी है, झारखंड भी है, तो हम सब भाई हैं। ये आप क्यों भूल रहे हैं? और एक गलती किया उसकी सजा अगर बिहार वासियों को दे रहे हैं तो ये आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि एक पर एक ऐसे व्यक्ति हैं जो गलती किए, तो एक आदमी गलती किया है तो उसकी सजा पूरे राज्य को नहीं मिल रहा है, वनली उसे मिल रहा है जो ये गलती कर रहा है। तो जिस तरह बिहारी हमारा भाई है, उसी तरह बिहार आपका भी भाई है। आप अगर बिहार पर कीचड़ उछाल रहे हैं तो आप भी सही नहीं रहेंगे। और बिहारी अगर सोच ले तो क्या नहीं कर सकता है। हमारे दशरथ मांझी को देख लीजिए, आपके नजर के सामने है। और कहने का मतलब यह है कि हमारा बिहारी जो है उस बांस की तरह है, उस बम्बू की तरह है कि जो भी इमारत में अगर उसको नहीं लगाया जाता है वो इमारत पूरा नहीं होता है। ठीक उसी तरह इस इमारत रूपी भारत को अगर संभाले हुए है तो वो बिहारी ही है। वो बिहारी है जो बांस बन के इस भारत को संभाले हुए। ये भी आपको समझना होगा, क्योंकि हमारा बिहारी अगर भारत से अपना बोरिया बिस्तर बांध के अपने बिहार आ जाएंगे तो आप भारत को कुछ नहीं कर पाएंगे, हमारा भारत कुछ नहीं कर पाएगा। क्योंकि हमारा बिहारी कहाँ नहीं है। और आप ये सोच रहे हैं कि हमारा गुजराती सिर्फ हमारे गुजरात में है, तो ये आप सोचने में गलती कर रहे हैं, क्योंकि आपका गुजराती जो है क्या बिहार में नहीं है? क्या दिल्ली में नहीं है? क्या हरियाणा में नहीं है? ये सोचना होगा आपको। एक गलती किया है, उसकी सजा आप पूरे राज्य वालों को नहीं दे सकते। और तो और इस सब मुद्दों में कुछ ऐसे राजनीति दलों के नेता हैं, कुछ लोग हैं जो अपना राजनीति रोटी सेकने में लगे हुए हैं, अपना वोट बैंक बनाने में लगे हुए हैं। कोई उठता है कह देता है हमारे भारत को चीन से खतरा है, कोई उठता है कह देता है हमारे भारत को जापान से खतरा है। लेकिन हम आपको बता दें कि उस बुजदिलों को या जो समझ रहे हैं उस लोगों को यह पता नहीं है कि हमारे देश को चीन से खतरा नहीं है, जापान से खतरा नहीं है और पाकिस्तान से भी खतरा नहीं है। अगर इस भारत को खतरा है तो सिर्फ और सिर्फ यहां के नेताओं से है। इस भारत को खतरा है तो यहां के नेताओं से है और किसी से नहीं है। इस बात को भी आपको समझना होगा। और लाइव आए हैं, कोशिश कर रहे थे लाइव आने का, और जो बिहारियों पर अत्याचार हो रहा है उसको अविलंब रोका जाए, नहीं तो इससे भी ज्यादा टेंशन बढ़ सकती है। और याद रहे कि जब भी किसी के घर का मुखिया हो, जब घर का गार्जियन होता है और वो खो जाता है या मर जाता है तो उसके परिवार पर क्या बीतता है, ये गुजरात वासियों को सोचना होगा, समझना होगा। इसलिए हाथ जोड़ के विनती है, आप लोग संभल।